Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. आज हम लोग बात करेंगे LIC ADO के मेंस स्ट्रेटजी के बारे में कि कौन सी स्ट्रेटजी हम लोग को फॉलो करनी चाहिए ताकि हम लोग मेंस के एग्जाम्स में अच्छा स्कोर कर पाएँ और कौन-कौन से बेस्ट सोर्सेज का हम लोग यूज़ करें ताकि जो टॉपिक्स हैं वो कवर हो पाएँ और उनमें हम लोग अच्छे से अच्छे मार्क्स को गेन कर पाएँ। और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है INSURANCE AWARENESS। तो INSURANCE AWARENESS के रिगार्डिंग काफ़ी कन्फ्यूजन है और इसके जो मटेरियल्स हैं वो भी काफ़ी कम अवेलेबल है हर जगह। तो INSURANCE AWARENESS कहाँ से पढ़े, फ्री मटेरियल हम लोग उस पर डिस्कस करेंगे। जितने भी सोर्सेज मैं बताऊंगा सब फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पेड सोर्सेज के बारे में बात नहीं होगी, सिर्फ फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग कहाँ से अच्छी से अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पैटर्न समझते हैं कि LIC ADO का जो मेंस होगा वो पैटर्न क्या होगा। सबसे पहले पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो पैटर्न में आपको तीन सेक्शंस देखने को मिल रहे हैं आपको, जैसा कि रीजनिंग एबिलिटी और न्यूमेरिकल एबिलिटी 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स के आपको देखने को मिलेंगे। यानी कि 50 क्वेश्चंस में कुछ क्वेश्चंस रीजनिंग के होंगे और कुछ क्वेश्चंस न्यूमेरिकल एबिलिटी के होंगे, दोनों मिला के 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स के होंगे। General knowledge, GK, current affairs, English language, मतलब यानी कि करंट अफेयर्स और इंग्लिश दोनों का सेक्शंस मिला के 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स के आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेंगे। और सिर्फ इंश्योरेंस और फाइनेंशियल मार्केटिंग अवेयरनेस के रिगार्डिंग 60 क्वेश्चंस आपको 60 मार्क्स के देखने को मिलेंगे। वहीं अगर मैं बात करूं कंपोजिट ड्यूरेशन की तो 120 मिनट्स का आपका एग्जाम्स होगा और यहाँ पे कोई भी सेक्शनल टाइमिंग की नहीं होगी आपका, यानी कि जो भी टाइम होगा वो कंपोजिट आवर होगा। अब बात करते हैं कि रीजनिंग एबिलिटी और न्यूमेरिकल एबिलिटी कहाँ से करें। सबसे पहले मैं बता दूं कि रीजनिंग के लिए आप अंकुश लांबा रीजनिंग, जिनका चैनल बैंकिंग क्रॉनिकल है, उनको फॉलो कर सकते हैं। उनके बहुत सारे वीडियोस मेंस स्पेशल आपको मिल जाएंगे, आप वहां से प्रिपेयर कर सकते हो, या उनका बेस्ट 1000 पजल का जो सीरीज है आप वो देख सकते हो, या उनके पीडीएफ से आप क्वेश्चंस बना सकते हो। न्यूमेरिकल एबिलिटी का और और मैं रीजनिंग की और एक दो टीचर्स की अगर मैं बात करूं तो आप और भी जो भी आपको अच्छे लग रहे हो, जैसे सौरभ सर हैं अड्डा के, आप उसको फॉलो कर सकते हो मेंस के, अगर उनके, हालांकि वहाँ पे मेंस के क्लासेस बहुत कम मिलेंगे। मैं तो कहूँगा बेस्ट टीचर अंकुश लांबा है, आप उनको फॉलो कीजिए, वहाँ पे बहुत सारे वीडियोज़ आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। और गाइडली के एक रोहित सर हैं, वहाँ पे भी मेंस के काफ़ी कंटेंट मिल जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, आप उनका प्लेलिस्ट उनका भी देख सकते हो। वहीं अगर मैं मैथ्स की अगर मैं बात करूँ तो मैथ्स के लिए आप अर्थमेटिक पोर्शन आप जितना ज़्यादा कर सको वो करो, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन अर्थमेटिक के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और डीआई पे ज़्यादा फोकस करना है, चूंकि 50 क्वेश्चंस हैं तो ज़्यादा क्वेश्चंस ज़्यादा नहीं रहने के कारण डीआई के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। और कैलकुलेटिव आजकल जैसा कि आपको देखने को मिला प्री में भी कैलकुलेशंस काफ़ी थे, तो आपको डीआई और अर्थमेटिक, अर्थमेटिक के जो, जो भी पोर्शंस है उसको बहुत अच्छे से करना है। तो अर्थमेटिक डीआई और स्पेशल सीरीज भी चल रहा है LIC ADO double AO mains के बहुत सारे क्लासेस चल रहे हैं। स्पेशली आपको अगर फॉलो करना है तो आप हर्षल अग्रवाल सर को फॉलो कर सकते हो, लर्निंग कैप्सूल उनके वीडियो चैनल का नाम है, या कौशिक मोहंती को फॉलो कर सकते हो मैथ्स में। मैं लेकिन जो मेंस का जो कंटेंट है ना वो लर्निंग कैप्सूल में आपको बहुत अच्छे से मिल जाएगा हर्षल अग्रवाल सर का, तो आप वहाँ से आप उनको फॉलो कर सकते हो। वहीं अगर मैं जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स की बात करूँ तो आप कोई भी कोर्स जो है अगर आपके पास पेड स्टडी आईक्यू की सीरीज है तो आप बेस्ट 300 उनका जनवरी, फरवरी और मार्च बहुत अच्छे से कवर कर लीजिए, वो बेहतरीन आपको हो जाएगा। वहाँ पर आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी, अगर आप पेड हो तो वहाँ पर आपको बैंकिंग अवेयरनेस के भी वीडियोज़ मिल जाएंगे। और वैसे बहुत सारे वीडियोज आपको यूट्यूब पे भी फ्री उनके बेस्ट 300 अवेलेबल हो जाते हैं। नहीं तो आपको क्या करना है, मंथली वीकली सेशंस हर मंथ का अड्डा में आपको अवेलेबल है, आप अड्डा से भी आशीष सर के वीडियोस को फॉलो कर सकते हो, या आपको जहां से भी बेस्ट जो क्वेश्चंस हैं करंट अफेयर्स के रिगार्डिंग आप उनको फॉलो कीजिए। और उसमें भी करंट अफेयर्स में भी अगर INSURANCE AWARENESS मतलब INSURANCE से रिलेटेड कोई भी करंट न्यूज़ है आप उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए, उसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट करके आपको उसको याद करना है, उसको पढ़ना है, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं बल्क में क्वेश्चंस INSURANCE से रिलेटेड आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट INSURANCE और फाइनेंशियल मार्केटिंग अवेयरनेस की अगर मैं बात करूं तो नंबर ऑफ क्वेश्चन 60 और मैक्सिमम मार्क्स 60 आपको देखने को मिलेंगे। यहां काफी कंफ्यूजन है कि INSURANCE AWARENESS कहां से तैयारी की जाए, तो मैं आपको दिखा रहा हूं, आपको जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप गूगल पे सिंपली जाकर टाइप भी करेंगे आई सी थ्री एट, यानी कि आई सी थर्टी एट आप टाइप करेंगे तो आपको ऐसा एक पीडीएफ दिखेगा INSURANCE INSTITUTE OF INDIA का। ये पीडीएफ में 640 या 604 पेज के आसपास है, मैं आपको बता देता हूँ 616 पेज है। उसमें आपको कंटेंट देखने को मिलेंगे, जैसे कि कॉमन चैप्टर्स हैं, इंट्रोडक्शन टू INSURANCE मिल जाएगा, customer service, grievance redressal mechanism, regulatory aspect of corporate agency, legal principle of an insurance contract, what life insurance involves, ये सारे कंटेंट्स आपको मिल जाएंगे। 616 पेज है। अब इनको पढ़ना कैसे है, सबसे पहले आपको पूरा नहीं पढ़ना। इंट्रोडक्शन टू INSURANCE अगर आप पीडीएफ में जाओगे तो सबसे मतलब 2 से 26 तक है, तो आप 23 या 24वें पेज में देखोगे कि जो भी कंटेंट ऊपर दिया गया उससे रिलेटेड एमसीक्यूज के फॉर्म में आपको वहां पे क्वेश्चंस 10 से 15 दिए गए हैं। आप उन क्वेश्चंस को नोट डाउन कीजिए या उसको याद कीजिए, वो सफिशियंट होगा आपको बेसिक INSURANCE AWARENESS के जो बल्क में क्वेश्चंस आएंगे उसके लिए। और ये INSURANCE AWARENESS की तैयारी करने के लिए आई सी थ्री एट से बेहतर कोई सोर्स नहीं है, आपको यही पढ़ना है। आप फिर नेक्स्ट कस्टमर सर्विस में जब जाएंगे तो उनके पूरे कंटेंट को नहीं पढ़ना, आप डायरेक्ट 55, 54, 55 पेज पे चले जाएंगे तो उससे रिलेटेड जितना भी ऊपर पढ़ाया गया उससे रिलेटेड एमसीक्यूज हैं, उससे रिलेटेड डिटेल में दिया गया है, आप उस एमसीक्यूज को कीजिए और जो आंसर्स है उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद कीजिए और कवर कीजिए। इससे आपका क्या होगा, ये जो इंश्योरेंस और फाइनेंशियल मार्केटिंग अवेयरनेस का जो सेक्शन है वो आपका कहीं ना कहीं कवर हो जाएगा। और भी जैसे कुछ कंटेंट अगर मुझे मिलता है तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। तो आप इस चीज़ों को फॉलो करके आप बहुत अच्छा एग्जाम्स में कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट कि आपको मॉक टेस्ट रेगुलर बेसिस पे लगाना है। हाँ, एक मॉक लगाइए, उसको कम से कम दो तीन दिन तक बहुत अच्छे से उसको सॉल्व कीजिए, उसको एनालाइज कीजिए, फिर नेक्स्ट मॉक लगाइए। और एनालाइज करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको मॉक्स भी देना है, चाहे आप किसी के भी स्मार्ट कीड़ा के देते हो, चाहे अड्डा के देते हो, जो भी आपको अच्छा लगता हो, जो भी आप प्रीफर करते हो, उन मॉक्स को भी दीजिए। वहां से रिलेटेड एमसीक्यूज जो है, चाहे वो करंट अफेयर्स का हो, चाहे INSURANCE AWARENESS को, उनको भी याद कीजिए। और ये जो आई सी थ्री एट है उसको भी पढ़िए। तो मैंने रीजनिंग के लिए आपको अंकुश लांबा बता दिया, न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए हर्षल अग्रवाल, करंट अफेयर्स के लिए अड्डा के आशीष सर फ्री ऑफ आपको मिल जाएगा फ्री कंटेंट, या आपको करंट अफेयर्स फंडा पे भी रेगुलर डेली बेसिस पे आपको जो करंट अफेयर्स के वीडियोस आते हैं आप उनको भी फॉलो कर सकते हैं। नहीं तो स्टडी आईक्यू अगर मैक्सिमम बच्चों के पास होता है आप उनको फॉलो कीजिए। और INSURANCE AND FINANCIAL AWARENESS के लिए आई सी थ्री एट पीडीएफ को फॉलो कर सकते हैं, और जो पढ़ने का तरीका था वो भी मैंने बता दिया। तो ये बेस्ट सोर्सेज थे, और मॉक्स जरूर लगाइए, और मॉक्स से आपको पता चलता है अगर आपके नंबर मार्क्स कम भी आते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। आप जो हाँ गलती की अगर आपकी होती है तो उन चीज़ों को आप अच्छे से पढ़िए, याद कीजिए और आगे बढ़िए, और ताकि आप अच्छे से अच्छे मार्क्स को स्कोर कर पाएंगे। तो ये हो गई कुछ कोर्स सोर्स, कुछ इंपॉर्टेंट जो बेस्ट सोर्सेज थे जहां से आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। अगर कोई भी डाउट हो तो फिर कमेंट कीजिए, मैं आपके डाउट के रिप्लाई जरूर दूंगा। Thank you for watching, keep watching our videos.